नमस्कार दोस्तों, शिप इन दा बोटल के पार्ट टू में आपका स्वागत है शिप के पीछे एक पिन लगाए ताकि आप इसमें पाल का धागा बांद सके अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके इसका फर्स्ट पार्ट जरूर देखे अब हम प्लास्टिक के पाइप के लिए पाल बनाएंगे पाल बनाने के लिए पहले कागज पे धागा जुपका लें ताकि पाइप में पाल बांद समय कोई परिशानी ना हो और आप तो ये द्यान देना बहुत ज़रूरी है कि पाल की दिशा एक ही तरफ हो इस वीडियो को स्किप ना करें वीडियो पूरा देखें वीडियो अच्छा लगें तो लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें करें पराइब करें को झाल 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 पाल लगाने के बाद फाल तु धागों को काट दे पिन में एक अलग से धागा बाने और तीनों पालों को बांते हुए धागा आगे की ओर ले जाए ये धागा हम बाद में शिप के अगले भाग में बादेंगे धागा बानने के बाद पाल असानी से जुकना चाहिए कर देख बाद देखागा बाद में बाद बाद में आगे इस वीडियो को देखने के लिए आई बटन पे क्लिक करें धागे को आगे की और ना बांदे इसका हम बाद में इस्तेमाल करेंगे के फिरैं के लिए कैंद अौया थैसा रोल तार श्तारीं के लिए अब हमारा शीप गुड़ाए बिल्कुल तेयार है अब हम इसे एक बोटल में डालेंगे शीप को बोटल में डालते समय बहुत सावधान रहें बिल्कुल भी जल्दवाजी ना करें नहीं तो ये शीप बोटल में डालते समय तूट सकती है सारे पाल को एक साइड बड़ी ही सावधानी से दबाएं और धीरे धीरे बोतल के अंदर डालें अगर आपने इसका फर्स्ट बार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके इसका फर्स्ट बार जरूर देखें वीडियो अच्छा लगें तो लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें जब शिप बोतल में चला जाए तो वह धागा खीचे जिसे हमने पहले छोड़ दिया था और उसे नाव के साथ बांद देखेंगे कि धागा खीचते ही पाल सिधा हो जाएगा अब आप एक एलसाइज की डंडी लें और सारे पाल को ठीक कर लें इस काम को करने में थोड़ा समय लग सकता है पर इस काम को पूरा करें नहीं तो पाल देखने में सही नहीं लगेगा प्रुल तो नहीं देखेंगे लें पाल स्वाहर भाल स्वाहर लेंगे तो आपके पाल सेक्ष पाल प्रुल में आपके में आपके लेंगा झाल प्लाग झाल अब आपका शिप इन दा बोटल बिल्कुल तेयार है इसका ढखकन लगाए और एक स्टैंड पे रख ले इस्टैंड बनाने के लिए एक टेप रोल पे दो कर्व बना ले और इसको पेंट करके सजा ले वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर विजिट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और कॉमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा बता प्रवक्त एक जबास